देश की राजधानी दिल्ली समेत उत्तर भारत में बीते कुछ दिनों से मौसम साफ बना हुआ है। तापमान में बढ़ोतरी के बाद लोगों को ठंड से राहत मिलते दिख रही है। वहीं अब उत्तर भारत के कई राज्यों में एक बार फिर मौसम बदलने वाला है। I am D के मुताबिक पंजाब, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड में अगले तीन चार दिन बारिश देखने को मिलेगी, जिस कारण न्यूनतम तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी। राजधानी दिल्ली में लोग इन दिनों धूप का आनंद उठाते दिख रहे हैं। आज तापमान में भले ही पहले के मुकाबले बढ़ोतरी दर्ज हो, लेकिन इसी के साथ ठंडी हवाएं भी चलती दिख सकती हैं और बादल भी छाए रह सकते हैं। दिल्ली में आज अधिकतम तापमान अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस तो वहीं न्यूनतम तापमान पंद्रह डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है। आपको बता दें कि दिल्ली में अगले कुछ दिन तक इसी तरह का मौसम देखने को मिल सकता है। उत्तर प्रदेश में न्यूनतम तापमान में लगातार बढ़ोतरी दर्ज हो रही है। उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों में न्यूनतम तापमान ग्यारह से पंद्रह डिग्री तक जा पहुंचा है। आज यू पी के अधिकतर जिलों में जो न्यूनतम तापमान है ग्यारह डिग्री तक रह सकता है, तो वहीं अधिकतम तापमान सत्ताईस डिग्री तक। और अगले कुछ दिनों तक राज्य में मौसम ऐसे ही साफ बना रहेगा, लेकिन जो ठंडी हवाएं हैं वो लोगों को थोड़ा परेशान कर सकती हैं। बिहार की बात की जाए तो बिहार के अधिकतर जिलों में आज भी बादल छाए रहने का अनुमान है। I am D के मुताबिक पटना समेत कई शहरों का अधिकतम तापमान पच्चीस डिग्री तो वहीं न्यूनतम तापमान ग्यारह डिग्री के आसपास रहने का अनुमान है। दिल बिहार में अगले कुछ दिनों तक मौसम कुछ इसी प्रकार बना रह सकता है। बात की जाए यहाँ से अगर राजस्थान की, तो राजस्थान में तेज धूप खिलते दिख रही है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार आज राजस्थान के जयपुर और जोधपुर सहित कई जिलों में मौसम साफ रहेगा। राज्य के अधिकतर जिलों में आज अधिकतम तापमान बत्तीस डिग्री रह सकता है और न्यूनतम तापमान सोलह डिग्री के आसपास। पंजाब की बात की जाए तो पंजाब के लिए अच्छी खबर है कि पंजाब में मौसम साफ रहने वाला है। I am D के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने की वजह से पंजाब में आज बादल छाए रह सकते हैं। आज अधिकतम तापमान पच्चीस डिग्री तो न्यूनतम तापमान बारह डिग्री रहने का अनुमान है। वहीं पच्चीस फरवरी वहीं छब्बीस फरवरी को राज्य के कई हिस्सों में बारिश होते दिख सकती है। बात की जाए यहाँ से अगर आप जम्मू कश्मीर की, तो जम्मू कश्मीर के कश्मीर संभाग में आज भी बारिश और बर्फबारी का दौर जारी रहेगा। जम्मू संभाग में भी आज बादल छाए रहने के साथ बारिश होते दिख सकती है और अधिकतम तापमान तेईस डिग्री और न्यूनतम तापमान चौदह डिग्री तक रहने की संभावना है।
जम्मू कश्मीर के कई हिस्सों में पूरे हफ्ते बारिश होने का अनुमान I am D ने जाहिर किया है, जिसके चलते न्यूनतम तापमान में गिरावट दर्ज हो सकती है। इसी के साथ बात की जाए यहाँ से अगर अब उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड में बीते मंगलवार ऊंचाई वाले इलाकों पर हिमपात हुई है, जिसके बाद कई हिस्सों में बारिश भी दर्ज की गई। वहीं अब मौसम विभाग की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक उत्तराखंड के कई हिस्सों में अगले तीन चार दिन बारिश हो सकती है, जिस कारण वहां के न्यूनतम तापमान में गिरावट भी हो जाएगी। उत्तराखंड के कई जिलों में आज अधिकतम तापमान चौदह डिग्री तक रह सकता है और न्यूनतम तापमान दो डिग्री तक। Bureau report, Market Times T V.
सर्दियों में जब लगे वार्डरोब को अपडेट है करना, तब बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्सप्लोर है करना। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।